ओम स्री गनी स्राइनम दोस्तो ऐस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 दिसंबर सनीवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सनीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपने दिन चरिया में और भेतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविस्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महत्पपून कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपनी पृतिवाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्सन वे सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यों में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रिकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना हैं वे ध्यार्ती अपन डगमा आ सकती है इसलिए बजट बना कर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रिकार का विचार विमर जित कारों को लेकर काग जातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करे कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइट कैसी रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में स स्योग रहेगा जिसकी वजए से आपके आपसी संबंदों में काफी मधूरत आएगी पती-पत्नी के संबंद खुशनुमा रहेंगे सौपिंग और मौज मस्ती में आज समय व्यतित होगा प्रेम संबंदों को भी परिवारिक शुकरती प्राप्त होगी व्यवशाय और पर संबंदों में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वेवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो पार्टनर्सिप संबंदित कारों में लाबदाएक आज प्रस्तितियां बन रही हैं कारे को वि आपके व्यवशाएं में नए ओर्डर और अनुवंद प्राप्त हो सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भर रहेगा आप अपनी युग गिता वे काबलियत द्वारा अपने प्रतिश्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिस करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे कुछ नए जन संपर्ग भी आज इस्थापित होंगे ऑफिस में बॉस वे अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे वेवसाइक गतिविद्यों को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुजाव को आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दोस्तो नौकरी में आप अपने काम के प्रती किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरतें वेवसाइक गतिविद्यों में सुधार आएगा करमचारियों के प्रती आपकी उधारता वे उत्तम वेवार उनकी कारे छमता को और भी अध बढ़ाएगा दोस्तो साती सात कारे छित्र में आप सभी गतिविद्यों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नौकरी पेसा व्यक्तियों की उनके उचित काम के ल स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है इसलिए आप सैयमित दिन चरिया रखे इसके लिए दोस्तों आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजान योग करें वयाम स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुप्य क्या हैं दोस्तों आज आप इस मिस्रन को भगवान शनिदेव का इसमरन करते हुए चीटियों को खिलाएं और साथी साथ अपनी मनों काम नहें मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके चीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशाने उकांत करेंग और आपके समस्त कार रहें भगवान शनिदेव के आशिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तों भगवान शनिदेव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो शच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जैश शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद